नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संस्कृत का जो पेपर वायरल हुआ है उसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं। अभी दोस्तों हाल ही में संस्कृत के वायरल पेपर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का टोटल आंसर की बताए हैं, जाकर वीडियो को देख लेना अगर नहीं देखे होंगे तो। और इस वीडियो में फाइनली संस्कृत का सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं कि संस्कृत में कौन कौन सा सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि आज और कल दो दिन अभी आपका संस्कृत का पेपर बाकी है और कितने स्कूल में तो संस्कृत का पेपर हो चुका है, लेकिन अभी दो तीन दिन अभी बाकी है कितने स्कूल में संस्कृत का पेपर होना। तो इस वीडियो में हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और देख लीजिए कौन कौन से क्वेश्चन सब्जेक्टिव में पूछा गया है, ठीक है। और हूबहू यही पेपर आएगा, यही क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। आपका आपका कोई भी क्वेश्चन चेंजिंग नहीं होगा, सेट भी ए रहेगा और क्वेश्चन भी सेम रहेगा, ठीक है, और पेपर भी सेम रहेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों पत्र लेखन, पत्र लेखन आपसे चार पूछे जाएंगे, चार पत्र लेखन आठ नंबर का होगा और जिसमें से दो आपका लिखना होगा, चार चार नंबर का दो लिखना होगा, ठीक है। तो पहला यहाँ पर पूछा गया सप्ताह में एक दिन वर्ग में संस्कृति अंत्याक्षरी आयोजित करने के लिए वर्ग शिक्षक को एक संस्कृत में आवेदन पत्र लिखे। चरित्र प्रमाण पत्र प्रदान करने के लिए प्रधानाध्यापक को एक संस्कृत आवेदन पत्र लिखे। पीयूषम भाग टू पुस्तक डाक से भेजने के लिए प्रबंधन को एक आदेश पत्र संस्कृत में ही लिखना है। वार्षिक परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्ति हेतु संबंधी में अपनी माँ के पास एक पत्र लिखना है, ठीक है। यानी कि चार पूछा गया, चार में से आपको दो का जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। और आगे देखिए दोस्तों, आगे अनुच्छेद पूछा गया है, अनुच्छेद पाँच पूछा गया है और पाँच अनुच्छेद में आपको किसी एक पर अनुच्छेद सात वाक्य में लिखना है, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों इस पर जो ये जो क्वेश्चन नंबर तीन का ख नंबर है अस्माकम विद्यालय, इस पर अनुच्छेद हम ऑलरेडी बता चुके हैं, अब वीडियो भी अपलोड कर चुके हैं, हाल ही में वीडियो अपलोड हुआ है, जाकर आप लोग अस्माकम विद्यालय पर सिंपल सिंपल सेंटेंस में हम आपको संस्कृत में अनुच्छेद बताएं, सात वाक्य में जाकर याद कर लीजिए या फिर उसे नोटबुक पर कॉपी कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, और वही जाकर लिख दीजिएगा, क्योंकि पाँच है और पाँच में से एक का लिखना है। भारतवर्ष, अस्माकम विद्यालय, होली, गंगा नदी और कालिदास पर है, ठीक है। तो पाँच है, पाँच में से एक पर सात वाक्य में लिखना है, ठीक है। और ये जो संस्कृत में पत्र था, पत्र लिखना चार क्वेश्चन था, उसमें से दो क्वेश्चन अभी आधा घंटा बाद आप आधा घंटा बाद एक वीडियो मिलेगा जिसमें आपको संस्कृत के दो लेटर उपलब्ध रहेंगे। इसलिए हम आपको इस यह वीडियो बनाया ताकि आपको दिखा दे कि कौन कौन सा सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किन्हीं छह वाक्यों का अनुवाद करें। संस्कृत अनुवाद करना है। पहला है मैं बिहार राज्य में रहता हूँ, ठीक है, इसमें से भी मैं छः छः का अनुवाद बता दूंगा, ठीक है। अभी आधा घंटा बाद आपको एक वीडियो मिलेगा, उसमें आपको मिलेगा। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वो वीडियो मिले तो आंसर छाप ले तुरंत हम, ठीक है। ठीक है, इसमें दस से बारह होगा और जिसमें आपको छः का ही अनुवाद करना होगा संस्कृत में। आगे दोस्तों मतलब कि किन्हीं निम्नलिखित में से किन्हीं आठ प्रश्नों का उत्तर दें, यानी कि इस पंद्रह पूछा गया है होगा, ठीक है, और आज आठ प्रश्नों का उत्तर देना होगा, ठीक है। तो इसका भी आंसर हम आपको बताएंगे, कुछ क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। तो यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप लोग इसका आंसर देखना चाहते हैं चाहते हैं। अगर चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर इसका आंसर आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अभी मैं आपको तुरंत अपलोड करूँगा आधा घंटा बाद, ठीक है, यानी कि सात से पहले आपको अपलोड कर दूंगा, सात बजे से पहले, ठीक है। तो फटाफट कमेंट करके हमें बताइए तो।